अस्सलाम वालेकुम welcome back to ultimate surprises channel. तो आज बन रही है बहुत ही मज़ेदार सी झटपट सी बिरयानी। जब घर में बहुत हो काम और हमने क्विकली और खानी भी बच्चों ने बिरयानी है तो हम बनाएँगे बिल्कुल 25 टू 30 मिनट्स में चिकन बिरयानी। डेढ़ कप मैंने तेल ले लिया है, इसमें हम जो है ब्राउन की हुई प्याज, टमाटर और दही को ब्लेंड करके डाल देंगे। तो कोई जो है वो आपको प्याज ब्राउन नहीं करनी, टमाटर को गलाना नहीं है कि वो गलेगा तो उसमें अच्छा सा मसाला भुनेगा। तो ये बहुत ही क्विक जो है वो बनेगी बिरयानी। वो शान का मसाला का ऐड देखा है ना आपने, दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। वो जिसमें शान के मसाले के ऐड में बोलते नहीं है कि मम्मा बिरयानी नहीं बनाई, तो बस ये कुछ वही वाली बिरयानी है जो फ़ौरन से झटपट से रेडी होगी। इस पेस्ट को, अदरक लहसुन के पेस्ट को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें मैं बिरयानी मसाला ऐड कर दूंगी। शान का बिरयानी मसाला है ये। शान ऐड की बात की हमने, तो अगर शान का मसाला यूज़ नहीं करेंगे तो शान के साथ नाइंसाफ़ी हो जाएगी। तो आप घर का मसाला भी डाल सकते हैं। और मैं थोड़ा सा घर का मसाला भी साथ में डालती हूँ। एक चम्मच मैं इसमें लाल मिर्चें डाल दूँगी, एक चम्मच इसमें नमक डाल दूँगी और आधा चम्मच मैं इसमें गरम मसाला ऐड कर दूँगी। बिरयानी में थोड़ा सा मसाला तेज़ हो तो अच्छा लगता है ना, पैकेट वाला मसाला थोड़ा सा कम हो जाता है, तो इसलिए मैं थोड़ा सा घर का मसाला, मिर्चें और नमक थोड़ा सा ऐड कर देती हूँ, तो थोड़ी स्पाइसी सी बिरयानी बन जाएगी। ठीक है जी, हमारा मसाला भुन रहा है। नमक जो है हमेशा pink Himalayan salt is the best salt, यही यूज़ करती हूँ मैं। मसाले को अच्छा सा भून लेंगे। तेल थोड़ा सा कम लग रहा है तो थोड़ा सा तेल भी और ऐड किया है मैंने। खाना पकाते हुए आपको आइडिया हो जाता है ना क्या चीज़ कम लग रही है, नमक कम लग रहा है, तेल कम लग रहा है, तो आप साथ साथ ऐड कर सकते हैं। तो अब मसाला देखें अच्छा सा भुना है मेरा, फाइव मिनट्स में भुना होगा, फाइव टू सेवन मिनट्स में। इसमें मैं चिकन डाल दूँगी अपनी। चिकन डाल के हम इसको चिकन के पानी में ही भूनेंगे, हम पानी ऐड नहीं करेंगे इसमें। मज़ेदार सी जो है वो बिरयानी बनने वाली है। और पानी रख दिया है मैंने चावलों को बॉईल करने के लिए, पहले से ही चावल को भी भिगो के रख दिया था। अच्छा सा बॉयल आया है, नमक डाल के इसमें तेज़ पात और गरम मसाले डाल के इसको हम चावल को बॉईल कर लेंगे। चिकन देखें बहुत अच्छी सी फ्राई हुई है हमारी। और अब हम इसमें कटे हुए आलू डाल देंगे। आलू का साइज़ अब अपनी मर्ज़ी के हिसाब से रख लेते हैं, लेकिन जब ये क्विक बिरयानी बन रही है तो इसमें आप छोटे डाइस डालिएगा ताकि जल्दी से गल जाएँ, क्योंकि हम फ्राई नहीं कर रहे आलूओं को, इसी में हम ऐड कर रहे हैं जल्दी से। तो थोड़े छोटे पीसेस किए हैं मैंने आलू के।
और biryani में आलू नहीं हो तो biryani खाने का मज़ा नहीं आता। तो बस ये पाँच मिनट के लिए और भुनेगा। एक प्याली इसमें मैंने पानी ऐड कर दिया है। चावल बॉयल हो गए मेरे। अब वही हम biryani की तह लगाएंगे। सबसे पहले नीचे चावल डालेंगे, फिर biryani डालेंगे, ऊपर मसाला, फिर कलर डालूंगी मैं, फिर दोबारा से biryani का मसाला और फिर ऊपर चावल डालेंगे, फिर फूड कलर डालेंगे और थोड़े से पुदीने के पत्ते ऊपर डाल के फिर हम इसको दस मिनट के लिए दम दे देंगे। तो ये बहुत ही आपकी क्विक जो है वो तीस मिनट में biryani बन के तैयार हो जाएगी। आपने ज़रूर ट्राई करना है ये वाली रेसिपी को। और रेसिपी पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching. Bye bye. अल्लाह हाफिज़।